हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत करता हूँ मैं अपने चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे सेंट्रल बैंक के बारे। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए हम लोग सेंट्रल बैंक में देखते हैं क्या हो रहा है। मैंने अपना मार्केट ओपन किया और ये फिंगरप्रिंट मांग रहा है, मैंने दे दिया, खुल गया है। अब देखिए सेंट्रल बैंक पे आते हैं, देखिए फ्राइडे को इसने एक रुपये पैंसठ पैसा का हाई, एक रुपये पैंसठ पैसा का प्रॉफिट दिया है। परसेंटेज में बात किया जाए तो दस परसेंट का प्रॉफिट दिया है इसने फ्राइडे को। देख सकते हैं ये अपर सर्किट पे है। और मैं आपको बताऊंगा आज की इसमें टारगेट और स्टॉप लॉस इसका क्या हो सकता है, वो भी बिना कोई टेक्निकल कैंडल या कुछ। और मैं फंडामेंटल्स तो चेक करता ही नहीं हूँ, मैं बस टेक्निकली देख लेता हूँ कि क्या होने वाला है, कितना ऊपर जाने वाला है। तो मैं आपको आज सेंट्रल बैंक का टारगेट बता रहा हूँ। सेंट्रल बैंक का जो टारगेट निकल के आ रहा है वो मैं पहले वीकली कैंडल देखता हूँ, वीकली कितना हाई बना है और मंथली कितना हाई बना है। ठीक है, तो देखिए अब डे कैंडल मैंने कर लिया है, अब देखता हूँ। ये देखिए फ्राइडे सेशन में इसने लो बनाया था सोलह रुपये पचपन पैसा का, ओपनिंग हुआ था सोलह रुपये पैंसठ पैसा पे, हाई लगाया था अठारह रुपये पंद्रह पैसा और क्लोजिंग भी दिया है इसने अठारह रुपये पंद्रह पैसा पे। और प्रीवियस क्लोजिंग मतलब कि बीफे का जो क्लोजिंग था वो सोलह रुपये पचास पैसा पे था, पंद्रह पैसा का गैप अप ओपनिंग हुआ था और ये ऊपर ही बंद हुआ है अपर सर्किट पे। तो इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो मैं कैंडल देख के बताऊंगा आपको। इसका जो फर्स्ट टारगेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है उन्नीस रुपये का। सेकंड टारगेट जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है इक्कीस रुपये पचास पैसे का। देखिए इक्कीस रुपये पचास पैसे का। और जो थर्ड टारगेट जो मेरा आ रहा है वो है पच्चीस रुपये अस्सी पैसे का, मगर मैं इसका थर्ड टारगेट रखूँगा ओनली पच्चीस रुपया ही। अब मैं बात करता हूँ इसके स्टॉप लॉस का। तो जो फर्स्ट स्टॉप लॉस है वो हो जाएगा पंद्रह रुपये अस्सी पैसा का। ठीक है, यहाँ तक तो आप लोगों को समझ आ रहा होगा। और जो सेकेंड स्टॉप लॉस होगा वो होगा चौदह रुपये सत्तर पैसा का। और जो थर्ड स्टॉप लॉस होगा, जो थर्ड स्टॉप लॉस होगा वो होगा तेरह रुपये पंद्रह पैसा का।
और इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ और फिर हम लोग अब मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।